जो जनता दिल्ली पुलिस हाई हाई के नारे लगाने से नहीं धक्ती थी आज वही जनता दिल्ली पुलिस जिंदाबाद के नारे लगा कर दिल्ली पुलिस के समर्थन में सडकों पर उतर आई है वैसे इस बात को सुनकर आप भी अचम्मित रह जाएंगे क्योंकि अभी तक आ अब दिल्ली पुलिस जिन्दाबाद और दिल्ली पुलिस के सम्मान में जनता उत्री मैदान में जैसे नारों के साथ सड़कों पर जनता देख रहे हैं यह सब तीसेजारी कोट में पुलिस और वकीलों के साथ हुई बिलंत को लेकर चल रहा है इसी के मध्यनजर उत्तरपूर्वी जिला थाना बजनपुरा अंतरगत यमना भीहर वीपांच की मार्किट से पैदल मार्च निकाली गई जिसके तैस सेंकडों की संख्या में इस्तान ने जनता मौजूद रही समाज में पुलिस के लिए जो जनता कभी बुराई के अलावा कुछ नहीं सोचती थी वही जनता आज क्या कह रही है आपको सुनिये हम लोग यमना भीहर आट डवले के सभी निवासी जो 2 नवंबर को 30 जारी में जो खांड हुआ है जिसके अंदर पुलिस और वकीलों के बीच में जो जड़ाप हुई है हम पुरी आट डवले उसकी निंदा करते हैं जो हुई हुआ यह बिल्कुल गलत हुआ है और इसके अंदर जो भी दोसी है चाहे वो वकील हो चाहे पुलिस हो उनके किलाफ कारवाई होनी चीए लेकिन जो पुलिस वालों के साथ जैसे की न्यूस में, मीडिया में दिखाया गया कि उनके साथ बहुत बरबरता का ब्यवार किया गया उनके वाइकल तोड़ दिये गे उनके साथ मार पिटाएगी हम लोग सरकार से मांग करते हैं कि ये जो कारियवा बहुत दुर्ग्या के पूर्ण है हम लोग बाग सीधर 25 मार्चिट से एक इत्यतर हुए सारे रड़ावलू के लोग और हुआ से हमने पैदल मार्च किया दिल्ली पुलिस के स्वयोग के लिए समर्थन में और अब हम यह चाहते हैं कि जो पुलिस कभी तोहार अपने नहीं बनाती होली दिवाली चुटी सब कोई मतलब है कि अपने नहीं बनाती और वो हमारी पबलिक की रक्षा करती है ऐसे उनके साथ इस तरह का व्यवार नहीं होना चाहिए था गहीं यह होती है तो दिल्ली पुलिस जो हमारे साथ में खड़ी हूई होती है आज जिस तरीके से वकीलों ने बहुत गलत वेवार किया है दिल्ली पुलिस के साथ में हम बिल्कुल नहीं चाहते कि वर्दी पे इस तरीके की बत्तमीजी की जाए और हम लोग जो हैं वो दिल्ली पुलिस के साथ है और हम नहीं चाहते कि इस तरीके की बत्तमीजी दिल्ली पुलिस के साथ में हो पुलिस के सम्मान में जिस तरह से जनता मैदान में उतरने लगी है उससे कहीं न कहीं सावजाईर है कि आज भी जनता के दिलों में पुलिस की छबे काफी एम इस्तान रखती है फिरिन सोलंग की तेजी निगाए दिली